हेलो, नेक्स्ट हम लेंगे control एंड प्रिवेंशन। अभी तक सारी डिजीजेस देख लिया हमने, बैक्टीरियल, वायरल, फंगल, प्रोटोजोअल और वर्म्स या हेलमिंथ के द्वारा होने वाली सारी डिजीजेस देख ली थी। अब इनसे बचा कैसे जाए, ठीक। अभी बचना है तो दो तरीके से हो सकता है। मेनली है या तो आप मेडिसिन लीजिए या फिर इस बीमारी के होने से पहले हम क्या कह सकते हैं, इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। तो prevention is always better than cure. तो अभी प्रिवेंट करने के लिए आपको दो चीजें करनी पड़ सकती हैं। यानी पहला मेन चीजें जो है आपको करना है यहाँ पर हाइजीन को मेंटेन करना है। हाइजीन जिसमें आप स्वयं का हाइजीन को मेंटेन करेंगे या फिर आपके आस पड़ोस दोनों को, ठीक है। यानी हमको क्या करना है, खुद को तो क्लीन रखना ही, लेकिन अपने आसपास भी क्या करना पड़ेगा, इसको जितना ज्यादा हम क्या करेंगे क्लीनलीनेस रखेंगे उतना ज्यादा चांसेस है कि ये सारे के सारे ऑर्गेनिज्म क्या करेंगे, ग्रो नहीं कर पाएंगे, ठीक। ये माइक्रोब जब ग्रो ही नहीं करेंगे तो क्या होगा, आपके अंदर में इन्फेक्शन होने के चांसेस उतने कम हो जाएंगे। मेनली पर्सनल हाइजीन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपको क्या करना है, जितनी भी गंदगी है, जितना भी आपका मल वगैरह एक्सक्रीटा वगैरह, इसको क्या करना है, प्रॉपर डिस्पोजल, ठीक है। जैसे कि आपका इसी चीज के चलते जो है आपका मोदी सरकार ने एक स्कीम चलाई थी शौचालय, ठीक है, घर घर शौचालय जो बनाया गया है। क्यों? तो ये जितना भी क्या होगा एक्सक्रीटा वगैरह जो खुले में शौच कर रहे थे, ठीक, तो उससे बच जाएंगे। अभी खुले में होगा ही नहीं तो वहां से क्या होगा, इन्फेक्शन के सोर्सेज बिल्कुल खत्म हो जाएंगे, ठीक। नेक्स्ट आपका आता है यहाँ पर पानी पीने के लिए, तो जो भी पानी पी रहे हैं वो कैसा होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, ठीक। चांसेस, क्योंकि गंदा पानी पियेंगे तो इससे क्या होता है आपका यहाँ पर जितने भी आपके एंटीमीबा वगैरह जो रहते हैं क्या करते हैं, पेट खराब करेंगे, मोशंस वगैरह स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। इवन कई केसेस में जो रहता है आपका क्या रहता है यहाँ पर पानी खराब होने की वजह से सीवियर आपका बैलेंस जो है बॉडी का क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। बैलेंस इन द सेंस कि आपका न्यूट्रिएंट बैलेंस जो है, पोटेशियम सोडियम का बैलेंस लॉस हो जाता है सीवियर डायरिया की वजह से, ठीक, तो डेथ भी हो सकती है। नेक्स्ट आपका वाटर रिजर्वायर्स, यानी जहां जहां पानी आप क्या करते हैं कलेक्ट करते हैं, उनको क्या करना है, समय समय पे इसको क्लीन करते रहना है। क्लीन करने के साथ साथ इसको डिसइंफेक्शन, डिसइंफेक्शन मतलब होता है आपका यहाँ पर इनके अंदर में बीच बीच में आप दवा भी छिड़कते रहें, जिससे क्या हो जाए यहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो रहेंगे क्या होंगे, ग्रो नहीं कर पाएंगे। इंपॉर्टेंट चीज, जितने भी पब्लिक प्लेसेस में आप खाने पीने का सामान है उनका क्या करना चाहिए, एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के अनुसार उनको बनाना चाहिए और ये आपको क्या करना चाहिए, तय करना चाहिए, ठीक। अगर आप क्या कर रहे हैं, इन खान पीन की वस्तुओं को क्या कर रहे हैं, सही तरीके से बनाएंगे और सही इसका मापदंड रखेंगे, तो इनसे होने वाली मेनली तीन बीमारी जो टाइफॉइड, अमीबियासिस और एस्केरिस, क्योंकि ये क्या होता है, इनमें जो है इन्फेक्शियस एजेंट खाने के थ्रू ही आपके मुंह में आएगा, तो ओरल रूट से होता हुआ जाता है, ठीक, कंटेमिनेटेड फूड से होता हुआ। तो फीको ओरल रूट से आपका क्या होगा, ये अगर आप इसको ही नहीं होने देंगे तो क्या होगा, यानी कि गंदगी नहीं रहेगा, खाना अच्छा बना रहेगा, प्रॉपरली कुक रहेगा, साफ सुथरा रहेगा, ढका रहेगा, तो आपको ये डिजीजेस नहीं होगी, ठीक। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है एयरबोर्न डिजीज, ठीक। एयरबोर्न डिजीज की अगर हम बात करते हैं तो दो चीजें हैं, जैसे छींक वगैरह आती है, कॉमन कोल्ड वगैरह की हम बात करते हैं, ठीक है। कॉमन कोल्ड जिसमें आपका फ्लू वगैरह जो था वायरल डिजीज था।
इसकी वजह से रेस्पिरेशन यानी कोई छींका तो ड्रॉपलेट आपके पास आएगा, आपके अंदर गया, आपके अंदर जाने के बाद में क्या करेगा ये आपको बीमार कर देगा, ठीक। तो इनके लिए क्या करना आपको यहाँ पर क्लीन रखेंगे, कोई उनके बर्तन वगैरह यूज नहीं कर रहे हैं, आप उसको प्रॉपरली समय से धो रहे हैं, ठीक है, और उनसे दूरी बना के रखें, कोई छींक रहा है तो रुमाल वगैरह रखेगा, तो उससे क्या हो सकता है आप यहाँ पर प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है इंसेक्ट वेक्टर्स, ठीक है। तो तीन डिजीजेस हो गई, एक तो खाने के थ्रू जो फैल रही थी, दूसरी एयरबॉर्न जो डिजीजेस है उसको किस प्रकार से प्रिवेंट कर सकते हैं, और थर्ड जो है आपका इंसेक्ट वेक्टर यानी कि आपका जो मक्खी और मच्छर की वजह से जो फैल रहा था, ठीक। तो इसमें मेनली जो है आपका मलेरिया, फाइलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, ठीक है, ये चार डिजीज जो है किसके थ्रू फैलती है, आपका जो है मक्खी या मच्छर की वजह से होगा, ठीक। इसमें भी अगर आप देखेंगे तो मलेरिया जो है एना, एनाफिलिस मॉस्किटो जो है फीमेल उसकी वजह से, फाइलेरियासिस भी है जो आपने देखा था <clears throat> ये भी मॉस्किटो की वजह से है, ठीक है। और एडिस जो है ये एडिस मॉस्किटो और ये जो है डेंगू चिकनगुनिया ये भी क्या होता है आपका यहाँ पर मॉस्किटो की वजह से होता है, ठीक है। एक क्यूलेक्स मॉस्किटो है और एक आपका एडिस मॉस्किटो है। अभी ये सारे के सारे वेक्टर्स जो है किसमें ग्रो करते हैं, तो ये गंदगी के यानी जहाँ भी पानी जमा होता है उनके अंदर में क्या होता है ये आपका इनके लार्वा ग्रो करते हैं, ठीक है। तो इसको जो है आप यहाँ पर प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर इनका जहाँ पर भी ये ब्रीड करते हैं, ठीक है, ये एरिया क्या कहलाता है इनका ब्रीडिंग ग्राउंड, यानी कि ये रिप्रोडक्शन यहाँ पर इनका करते हैं, यानी इनका एग जो है यही हैच होता है। तो अब इसको प्रिवेंट करने के लिए आप क्या करिए, पानी को जमा ही होने मत दीजिए, समय समय पर कूलर वगैरह जो है इनको क्लीन करते रहिए, मच्छरदानी का यूज करना है, ठीक है। अभी मच्छरदानी नेट वगैरह जो यूज करते हैं आप क्या करते हैं, बाहर से भी यूज कर सकते हैं, आ, मतलब कि आप जब सोते हैं तो उस समय नेट वगैरह लगा के कर सकते हैं, ठीक है। फिर इंपॉर्टेंट चीज जो एक दी हुई है ये गंबूजिया मछली जो है फिश, ठीक है, इनको क्या किया जाता है, इनको आपका पॉन्ड्स में ग्रो करवाया जाता है। अभी इनकी खासियत क्या है, तो ये गंबूसिया फिश जो रहती है क्या करती है, मॉस्किटो के लार्वा को खा जाती है। अभी मॉस्किटो का लार्वा को अगर खाएँगी तो यहाँ पर मॉस्किटो जो है क्या हो जाएगा आपका, ग्रो ही नहीं कर पाएगा, यानी कि आपका मैच्योर हो ही नहीं पाएगा, लार्वा स्टेज में ही खत्म हो जाएगा। तो इनको जो है क्या किया जा सकता है, यूज किया जाता है बहुत सारे पॉन्ड्स में इसको मेनली जहाँ पर आपका मलेरिया वगैरह जो है फाइलेरिया फैला हुआ है उस जगह पे तालाब वगैरह में यहाँ पर इसको ग्रो करवाया जाता है। लास्ट में आप क्या कर सकते हैं, बीच बीच में आप इंसेक्टिसाइडल स्प्रेज को भी क्या करते जाइए, छिड़कते जाइए, ठीक है। जितना इंसेक्टिसाइडल्स वगैरह यूज करेंगे तो इंसेक्ट को मारने के लिए, साइडल मतलब होता है मारने वाला, इंसेक्टी मतलब इंसेक्ट्स को, ठीक। तो अभी इसका यूज करने से ये सारे के सारे जो है इंसेक्ट कॉजिंग जो है वेक्टर्स जो है क्या हो जाएँगे, मर जाएँगे। तो डिजीज का क्या हो जाएगा, इससे प्रिवेंशन हो सकता है, ठीक है। बाद में प्रिवेंशन नहीं हुआ तो फिर क्योर करना है। क्योर जो है इसमें एक और तरीका है, एक्चुअली क्योर करने के लिए हम नहीं बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, प्रिवेंशन ही बोलेंगे। प्रिवेंशन मतलब डिजीज आपको ना हो उससे पहले आपके अंदर क्या हो जाए, शरीर में एक प्रतिरोधक क्षमता बनी रहे, यानी कि डिजीज से बचने की जो है आपके अंदर क्या होनी चाहिए, एंटीबॉडीज पहले से बन जाए। तो ये प्रोसेस जो है क्या कहलाता है आपका, वैक्सीनेशन या इम्यूनाइजेशन।
ठीक है, यानी आपके शरीर में क्या क्या आता है, बाहर से डायरेक्ट या इनडायरेक्टली आपके क्या अंदर इम्यून सिस्टम को बूस्टअप किया जाता है, जो क्या करता है, ये आने वाले जितने भी माइक्रोब्स हैं इनको एंटीजन की तरह ट्रीट करता है और इनके अगेंस्ट में पहले से एंटीबॉडी बना के रखता है। वापस से जब ये वायरस आएगा तो क्या होगा, या वापस से आपके माइक्रोब आएँगे तो क्या होगा, इनके अगेंस्ट पहले से एंटीबॉडी रहेगी जो इनको क्या कर देगी, अंदर आते साथ मार देगी, यानी ये बीमारी आपके अंदर कभी भी नहीं होगी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए है क्वेश्चन जो बार बार बना है कि ऐसी कौन सी बीमारी है जिसे वर्ल्ड से कंप्लीटली इरेडिकेट कर दिया गया है, तो वो है स्मॉल पॉक्स। ठीक है, छोटी माता वगैरह जो बोला जाता है, छोटे छोटे दाने निकल जाते हैं, वो क्या है आपकी ये बीमारी जो है इसकी वजह से कई लोग मर भी जाते हैं। ठीक है, तो ये जो है क्या हो गया है आपका कंप्लीटली इस वैक्सीन के आने के बाद क्या हुआ है, निकाल दिया गया। अगला टारगेट पोलियो का है। ठीक है, तो हर साल साल में दो बार आपका फरवरी के फर्स्ट जो आपका संडे रहता है उसमें लिखा रहता है ना कि दो बूंद पोलियो की पिलाइए, तो अभी यही प्रोग्राम चल रहा है, इसको कंप्लीटली क्या करना है, इरेडिकेट करने का। इसके अलावा diphtheria, pneumonia, tetanus, DPT vaccine जो चल, वैक्सीनेशन जो होता है ना, डीपीटी सुना होगा, तो इसमें डिफ्थेरिया, पर्ट्यूसिस और टीटनस होता है। ठीक है, तो इनके अगेंस्ट में भी क्या है आपकी वैक्सीन बच्चों को लगाई जाती है, जिससे क्या होता है इनके अंदर बाद में ये जो है बीमारी होने के चांसेस क्या हो जाते हैं, एकदम मिनिमल रहते हैं, क्योंकि एंटीबॉडीज पहले से रहती है तो बाद में ये जब आएगा माइक्रोब्स तो इन्फेक्शन नहीं होगा। ठीक है, इसके अलावा एक चीज और है कि बायोटेक्नोलॉजी जो यूज किया जा रहा है, ठीक है, ये जो है पहले वैक्सीनेशन पुराने टेक्नोलॉजी से बनाया गया था, जिसमें क्या करते हैं आप माइक्रोब को हल्का या तो मार देंगे आप मरे हुए माइक्रोब को, या फिर जिंदा माइक्रोब को ही, लेकिन जो डिजीज कॉज नहीं कर सकता, ऐसे माइक्रोब को शरीर में डाला जाता है। फिर भी ऐसा तरीका जो पुराना जो है इसमें क्या रिस्क तो है ही कि अगर मान लो ठीक से मरा नहीं है तो क्या होगा, ये आपके अंदर बीमारी कॉज कर देगा। तो आजकल जो है क्या कर रहे हैं हम बायोटेक्नोलॉजी को यूज कर रहे हैं। ठीक है, ये बायोटेक्नोलॉजी को यूज कर रहे हैं जिससे क्या हो जाए कि आप ऐसा चीज डाल, ऐसा एंटीजन डालें आपके शरीर में जो क्या करे एंटीबॉडी तो बनाए, ठीक है, बट जो एंटीजन आप डाल रहे हैं वो क्या ऐसा होना चाहिए आपके अंदर डिजीज कॉजिंग बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो अभी यही चीज जो है बायोटेक्नोलॉजी अभी यूज किया जा रहा है आपका किसके लिए, तो कोविड नाइनटीन जो आपका कोरोना चल रहा है इसके लिए भी जो है क्या किया जा रहा है, इस वैक्सीन की खोज की जा रही है बाय यूजिंग this biotechnology. ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट लेंगे हम अगली क्लास में।